जय हिंद दोस्तों, सच आप तक में आपका स्वागत है। राजस्थान विधानसभा चुनाव इसी साल के आखिर महीने में होने हैं। इसी को लेकर राजनीति गरमाई हुई है। राजस्थान में मुकाबला मुख्य तौर पर कांग्रेस और बीजेपी के बीच होता है। राजस्थान एक ऐसा राज्य है जो कि पाकिस्तान की सीमा से सटा हुआ है और भौगोलिक तौर पर देश का सबसे बड़ा राज्य है। यहाँ राजनीति एक दिलचस्प मोड़ लेती रहती है। हर पाँच वर्षों में राजस्थान में सरकारें बदलती रहती हैं। सबसे पहले बीजेपी ने यहाँ पर अपनी सरकार 1990 में बनाई। आज बीजेपी यहाँ सबसे मजबूत स्थिति में है। वशून्धरा राजे दो बार राजस्थान की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और ये बीजेपी का एक मजबूत किला भी है। वशून्धरा राजे के नेतृत्व में बीजेपी ने दो बार यहाँ सरकार बनाई है। इससे पहले सबसे पहले 1990 में भैरव सिंह शेखावत के नेतृत्व में बीजेपी सरकार में आई, लेकिन वो सरकार ढाई वर्ष ही चल पाई। वापस उन्नीस सौ तिरानवे में भैरव सिंह शेखावत वापस सत्ता में आए और पूरे पाँच वर्ष तक सत्ता में रहे। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में सरकार बदली, कांग्रेस के दिग्गज नेता Ashok Gahlo मुख्यमंत्री बने। Ashok Gahlo उस समय राजीव गांधी के काफ़ी विश्वासु माने जाते थे। पहली बार युवा नेता उस समय के Ashok Gahlo उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुख्यमंत्री बने। 2003 में भैरव सिंह शेखावत के उपराष्ट्रपति बनाए जाने की वजह से बीजेपी अब वशून्धरा राजे के नेतृत्व में यहाँ पर चुनाव लड़ चुकी थी और बड़ी जीत लेकर बीजेपी यहाँ पर 2003 में सत्ता में आई। 2008 में Ashok Gahlo दोबारा सत्ता में आए और पूरे पाँच वर्ष मुख्यमंत्री रहने के बाद 2013 में बीजेपी रिकॉर्ड तोड़ वोटों से यानी कि तीन चौथाई बहुमत के साथ सत्ता में आई और आज बीजेपी वहां पर सरकार में है। Ashok Gahlo फिलहाल राष्ट्रीय राजनीति में हैं। Ashok Gahlo अब राजीव गांधी के बाद राहुल गांधी के भी काफ़ी विश्वासु हो चुके हैं। Ashok Gahlo को कांग्रेस का संगठन महासचिव बनाया गया है। इसके बाद राजस्थान में अब कांग्रेस की कमान संभाल चुके अशोक Ashok Gahlo के बाद Sachin palette हैं, जो कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं। कांग्रेस के उस समय के वरिष्ठ नेता राजेश पायलट के पुत्र हैं और केंद्र में मंत्री भी रह चुके हैं। कांग्रेस के इस नेता के दांव पर कांग्रेस काफ़ी चुनाव यहाँ उपचुनाव और स्थानीय निकाय के चुनाव जीत चुकी है। सबसे पहले 2013 का विधानसभा चुनाव देखें तो यहाँ पर बीजेपी ने एक सीटें यानी कि एक तरफा जीत हासिल की थी और लगभग 45 फीसदी वोट बीजेपी को मिला था। कांग्रेस मात्र 21 सीटें ही जीत पाई थी और 33 प्रतिशत वोट कांग्रेस को मिला था। बसपा को तीन सीटें मिली थी और साढ़े तीन प्रतिशत वोट उन्हें हासिल हुआ था। एनपीईपी को चार सीटें और लगभग साढ़े चार फीसदी वोट मिला था। एनयूजेडपी जो कि ज़मींदारों की पार्टी है उसे दो सीटें और एक प्रतिशत वोट मिला था, बाकी सात सीटें अन्य के खाते में गई थी। यहाँ बीजेपी एक सीटों के साथ यानी कि तीन चौथाई बहुमत के साथ सरकार 2013 में बना चुकी है।
2014 यानी कि उसी के एक साल के बाद लोकसभा चुनाव हुए। यहाँ बीजेपी ने 25 में के 25 लोकसभा सीटों के साथ 55 फीसदी वोट बीजेपी ने हासिल किए। कांग्रेस का यहाँ खाता भी नहीं खुला और केवल तीस दशमलव चालीस फीसदी वोट कांग्रेस को हासिल हुए। ये बीजेपी का एक पीक पॉइंट है, यानी कि बीजेपी यहाँ 25 में के 25 सीटें जीत चुकी हैं। लेकिन कहते हैं कि उपचुनाव प्रदेश हो या राष्ट्रीय स्तर हो, दोनों की राजनीति की एक दिशा तय करते हैं। 2014 में लोकसभा चुनाव में बुरी हार के बाद पहली बार उपचुनाव राजस्थान में हुए। चार सीटों पर हुए उपचुनाव में कांग्रेस ने तीन सीटें जीती। नसीराबाद, वियर और सूरजगढ़ की विधानसभा सीटों में कांग्रेस ने कब्जा जमाया और 21 से बढ़कर कांग्रेस की सीटें 24 हो गईं, तो वहीं कोटा शहर की सीट एकमात्र सीट बीजेपी अपनी बचा चुकी थी। ये चारों सीटें बीजेपी की थीं, उसमें से केवल एक सीट बीजेपी जीत पाई। उसी के बाद 2017 में वापस उपचुनाव हुए। धौलपुर विधानसभा सीट पर बीजेपी ने अड़तीस हजार वोटों से जीत दर्ज की, जो कि वसुंधरा राजे सिंधिया का गढ़ भी माना जाता है। उसी के अगले साल 2018 में यानी कि कुछ महीनों पहले ही उपचुनाव हुए मंडलगढ़ विधानसभा, अजमेर और अलवर की लोकसभा सीटों पर। यहाँ पर कांग्रेस ने बड़ी जीत हासिल की। अजमेर और अलवर में कांग्रेस ने लगभग डेढ़ से पौने दो लाख वोटों से कांग्रेस ने ये सीटें वापस ले ली, जो कि 2014 में ये सीटें कांग्रेस ने गंवाई थी। इसी को लेकर ये बताया जाता है कि राजस्थान में अब मुकाबला एक तरफा नहीं बल्कि कड़ा होगा। हर पाँच वर्षों में सरकारें यहाँ पर बदलती हैं, लेकिन बीजेपी जो कि हमेशा से यहाँ पर मजबूत रही है, उसके बावजूद भी जहाँ देश में हर राज्य में बीजेपी अपनी सरकार बनाने में सफल हो रही है। अब सवाल ये उठता है कि क्या 2018 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी अपना ये बड़ा किला बचा पाएगी, जो कि सबसे बड़ी चुनौती बीजेपी के सामने है और एक कड़ी सरकार, एक कड़ी सत्ता विरोधी लहर का बीजेपी को सामना करना पड़ सकता है। तो वहीं कांग्रेस अपने लिए राजस्थान की जीत को लेकर आश्वस्त है और यहीं अपनी इस जीत को लेकर कांग्रेस ने काफ़ी तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। ये कहा जा सकता है कि अगर राजस्थान में कांग्रेस जीतती है तो एक संजीवनी कांग्रेस को मिल सकती है। लेकिन यहाँ राजस्थान में अभी भी ये भी कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव इसी के साथ विधानसभा चुनाव भी हो सकते हैं और बीजेपी को इसका लाभ भी हो सकता है और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ही बीजेपी यहाँ वापस सत्ता में आ सकती है, क्योंकि वसुंधरा राजे के चेहरे पर बीजेपी हो सकता है कि 2018 का चुनाव न भी लड़े। लेकिन कांग्रेस ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। कांग्रेस को ये भरोसा हो चुका है, क्या भरोसा लग रहा है कि जो उपचुनाव में उसे बड़ी सफलता मिली हुई है वही विधानसभा चुनाव में परिवर्तित हो सकती है। देश की एक नाम एक नामचीन सर्वे एजेंसी ने एक सर्वे किया, जो कि उपचुनाव के बाद फौरन सर्वे हुआ, तो उसमें कांग्रेस को 140 सीटें दिखाई जा रही हैं, जो कि एक बड़ी जीत लेकर कांग्रेस सत्ता में वापस आ सकती है। लेकिन बीजेपी जहां राज्य दर राज्य चुनाव जीती जा रही है, उसके लिए भी अब ये राज्य बचाना काफ़ी बड़ी चुनौती साबित हो रहा है। आपको हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।